ट्विन टावर आज दोपहर 2:30 बजे ढहा दिया जाएगा। इन टावरों में 9,640 छेद कर 3700 किलोग्राम बारूद भरा गया है, जो कुतुब मीनार से भी ऊंची इन इमारतों को 9 सेकंड के भीतर जमींदोज कर देंगे। इन ट्विन टावर्स को लेकर सुपरटेक के खिलाफ केस लड़ने वाले उदयभान तेवतिया का कहना है कि उन्हें इस बात की खुशी है कि भ्रष्टाचार के खिलाफ उनकी लड़ाई काम आई। वहीं ध्वस्तीकरण को लेकर नोएडा ट्रैफिक पुलिस ने रूट डाइवर्जन का प्लान जारी कर दिया है। प्लान के मुताबिक पुलिस ने कई मार्गों को आज सुबह 7 बजे से ही स्थिति सामान्य होने तक बंद कर दिया है। सुपरटेक की एमराल्ड कोर्ट के ये ट्विन टावर लंबे समय से निर्माणाधीन है और अब ये कंप्लीट होने की बजाय जमींदोज होने जा रहे हैं। एक तरफ इस ट्विन टावर के आसपास रहने वाले लोगों के मन में डर बैठा है कि कहीं ब्लास्ट से उन्हें कोई नुकसान ना हो। सुपरटेक के ट्विन टावर को गिराने में करीब 17.55 करोड़ रुपए का खर्च आने का अनुमान है। टावर्स को गिराने का ये खर्च भी बिल्डर कंपनी सुपरटेक ही वहन करेगी। इन दोनों टावरों में अभी कुल 950 फ्लैट्स बने हैं और इन्हें बनाने में सुपरटेक ने 200 से 300 करोड़ रुपए खर्च किए थे। वह रियल एस्टेट जानकारों की माने तो जिस इलाके में ये टावर्स बने हैं वहां प्रॉपर्टी की वैल्यू के हिसाब से इन दोनों टावर्स की वैल्यू 1000 करोड़ रुपए के पार निकल जाती है। अगर कानूनी मुकदमेबाजियों के चलते इस वैल्यू पर थोड़ा बहुत असर पड़ा भी होगा तो इनकी मौजूदा वैल्यू 700 से 800 करोड़ है। हालांकि कुछ ही घंटों बाद ये वैल्यू धूल भर रह जाएगी। ट्विन टावर का ध्वस्तीकरण सही तरीके से हो जाए, इसके लिए नोएडा प्रशासन ने एक कंट्रोल रूम भी बनाया है। इस नियंत्रण कक्ष में प्रशासन के साथ साथ आपदा प्रबंधन की टीम मौजूद रहेगी। अस्पतालों से संपर्क बनाए रखा जाएगा। इतना ही नहीं, अस्पतालों को पहले ही तैयार रहने का अलर्ट जारी कर दिया गया है। धमाके की वजह से जो धूल और धुएं का गुबार पैदा होगा उससे कई लोगों को स्वास्थ्य संबंधी परेशानी आने का अंदेशा है। ऐसे में सेक्टर 128 के जेपी हॉस्पिटल में 12 आईसीयू और 8 इमरजेंसी बेड तैयार रखे गए हैं। एम्बुलेंस को तैयार रहने के लिए कहा गया है। वहीं धमाके में किसी भी तरह की अनहोनी के लिए भी अस्पतालों को अलर्ट रहने के लिए कहा गया है। इतना ही नहीं, अस्पतालों को संडे के बावजूद पर्याप्त स्टाफ की मौजूदगी, ब्लड बैंक में खून की उपलब्धता सुनिश्चित करने के लिए भी कहा गया है। फेलिक्स हॉस्पिटल को भी हाई अलर्ट पर रखा गया है। यह अस्पताल डेमोलिशन की जगह से महज 4 किलोमीटर ही दूर है। सरकारी अस्पताल GIMS में भी व्यवस्थाएं चाक चौबंद रहेंगी। पहली बार अदालत के आदेश पर इतनी बड़ी इमारतों को गिराया जाएगा। इसके लिए हाईकोर्ट से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक लंबी लड़ाई लड़ी गई है। आखिरकार जीत आम आदमी की हुई, जिसने बिल्डर की मनमानी के खिलाफ आवाज उठाकर भ्रष्ट तंत्र को घुटनों पर ला दिया। Video desk, Amar Ujala.com।
Download करें Amar Ujala ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।
डाउनलोड करें Amar Ujala ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।